नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, यदि आप एक यूट्यूबर हैं और यदि आप एक यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। फ्रेंड्स, इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। इसमें मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा, जो यूट्यूब का आपका अकाउंट है उसको आपके Bank Account से लिंक करने का पूरा प्रोसेस, गूगल एडसेंस अकाउंट को Bank Account से लिंक करने का पूरा प्रोसेस मैं डिटेल से बताऊंगा। यानी ऐड पेमेंट मेथड कैसे करते हैं, पेमेंट मेथड कैसे ऐड करते हैं गूगल एडसेंस में, सारी दिक्कतें वो भी लेटेस्ट जानकारी के साथ। और मैंने अभी-अभी अपना बैंक, बैंक जो ऐड पेमेंट मेथड ये प्रोसेस मैंने अभी-अभी कंप्लीट किया है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको इस पेज पर आने के लिए देखिए, ये पेमेंट्स जो पेमेंट्स ये होम पेज है आपका, यहाँ तीन लाइनें हैं, इन पर जब आप क्लिक करोगे तो पेमेंट्स का ऑप्शन आएगा। तो पेमेंट्स वाले पेज पर आपको आना पड़ेगा क्लिक करके। तो फ्रेंड्स, यहाँ आप इस तरह का देख सकते हैं। फ्रेंड्स, ये जो, ये जो लाल कलर के, लाल कलर के वेरीफाई करवाने के लिए जो दिख रहे हैं आपको ऊपर और नीचे एक्शन का बटन दिख रहा है आपको एक वेरीफाई का, ये आपका पेमेंट मेथड ऐड करने के 12 घंटे बाद ही दिखाई देंगे। तो फ्रेंड्स, आपको 12 घंटे का इंतज़ार करना पड़ता है। मेरे को भी टेंशन हुई थी कि, अ, पेमेंट मेथड ऐड करने के बाद भी ये ऑप्शंस क्यों नहीं दिखाए जा रहे हैं। और फ्रेंड्स, ये लेटेस्ट ऑप्शन है, पहले के वीडियोज़ में आपको ये ऑप्शन कहीं भी इसके बारे में जानकारी नहीं मिलेगी। इसको आपको छूना भी नहीं है। ये फ़ोटो आईडी प्रूफ, यदि आपके पास जो पिन, पिछले वीडियो में मैंने पिन वेरीफाई किया था जो मेरे पास, अ, मेरे एड्रेस पे, अ, स्पीड पोस्ट से मिला था, तो फ्रेंड्स उसी को यूज करना है और इस एक्शन बटन से पिन वेरीफाई करवाना है आपको। तो पेमेंट मेथड के बारे में ये वीडियो तो मैं पूरा प्रोसेस में आपको बता रहा हूँ। यहाँ आपको ऐड पेमेंट लिखा हुआ होगा, आप अब भी आप अपने चैनल पर देख सकते हैं ऐड पेमेंट मेथड लिखा हुआ होगा, लेकिन वो ऑप्शन इस तरह ग्रीन कलर का नहीं है। वो ग्रीन कलर का तब होगा तब आपका थ्रेशोल्ड कुछ एक दिखाएगा, दस डॉलर के आसपास थ्रेशोल्ड हो जाएगा, तब यहाँ आपके दस डॉलर हो जाएंगे तब ये। और ये दस डॉलर हालांकि हो गए होंगे आपके अभी तक, लेकिन ये बारह, हर महीने की बारह तारीख को अपडेट होता है। ग्यारह तारीख की यानी ग्यारह जुलाई की रात को आपका अपडेट हो जाएगा, तो तब आपका ये ऑप्शन ग्रीन हो जाएगा। और उससे पहले ये पूरी प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ कि क्या-क्या आपको स्विफ्ट कोड वगैरह क्या-क्या आपको तैयार रखना है उस ही दिन। और फ्रेंड्स, जैसे ही आप ऐड पेमेंट मेथड पे क्लिक करोगे अगले महीने की बारह तारीख को यानी बारह जुलाई को, तो इस पेज पर आप आ जाओगे। और यहाँ आपको तैयार रखना है सिर्फ सिर्फ आपको ये चार ऑप्शन ही भरने हैं, bank account, bank name, IFSC code और स्विफ्ट कोड और अकाउंट नंबर, और फिर अकाउंट नंबर दोबारा से टाइप करना है। ऊपर ही ऊपर आपको ऑप्शन मिलेगा बेनिफिशियरी आईडी, ऑप्शनल है, ये आपको नहीं भरना है। और नीचे के भी दो तीन ऑप्शन हैं जो भी आप, ये भी आपको नहीं भरने हैं, ये भी ऑप्शनल है। ये मैं आपको आगे दिखा भी दूंगा कि दोनों ऑप्शन ये ऑप्शनल हैं, आपको नहीं भरना है इनको। तो बैंक का नाम तो आपको पता, bank name on bank account, जो आपका नेम ऑन Bank Account, ये ध्यान रखना है फ्रेंड्स, ध्यान से पढ़ना है, अपना खुद का नाम भरना है। जो भी आपका नाम है Bank Account में, जो भी Bank Account में आपका नाम है, जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है, और यहाँ बैंक का नाम लिखना है आपको, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। फिर आईएफएससी कोड, आपकी Bank Account की जो पासबुक है वहाँ आपको आईएफएससी कोड मिल जाएगा, वो आपको यहाँ भरना है। इसके बाद फ्रेंड्स सबसे मुश्किल और सबसे ज़रूरी स्टेप है स्विफ्ट बीआईसी कोड, यानी स्विफ्ट कोड। इसको आपको सर्च करना है। कई फ्रेंड्स जो यूट्यूबर्स हैं उन्होंने वीडियो बना रखा है, वो गूगल पे सर्च करना बता रहे हैं, लेकिन फ्रेंड्स मैंने काफ़ी मुश्किल से स्विफ्ट कोड ये प्राप्त किया है, दो तीन बैंक्स के चक्कर काटे तब। और उनसे मैंने पूछा भी कि जो ये गूगल पे दिखा रहा है, गूगल सर्च पे, क्या ये स्विफ्ट कोड चल जाएगा? जिस भी आप बैंक का, जिस भी रीजन का आप नाम लिखोगे, जैसे जहाँ भी जिस भी शहर में, दिल्ली में किसी भी बड़े शहर में Bank Account है, आप वहाँ का स्विफ्ट कोड ले सकते हो आसानी से गूगल पे। और यदि आपका छोटा शहर है तो आप जैसे हेडक्वार्टर, जैसे राजधानी का, जैसे लखनऊ, लखनऊ का या दिल्ली का आपके हेडक्वार्टर का, जहाँ भी स्टेट की राजधानी का आप स्विफ्ट कोड भर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स जो मैंने, जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस है, मैंने कई बैंक्स के चक्कर काटे तो उन्होंने बताया कि ये स्विफ्ट कोड अब नहीं चलता जो गूगल पे दिखा रहा है। एसबीआई का मैंने स्विफ्ट कोड पता किया था तो एक बैंक में तो उन्होंने गलत बताया, थोड़ा सा आधा सही बताया, वो बोले उस बैंक में, उस ब्रांच में पता कर लो। तो मैं दूसरे बैंक ब्रांच में गया, वहाँ से मैंने सही स्विफ्ट कोड का पता किया, तब मैंने भरा उसी दिन 12 जून को मैं शाम को 4 बजे अपना ये बैंक ऐड पेमेंट मेथड कर पाया। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको अकाउंट नंबर भरने हैं, फिर हैं रीटाइप अकाउंट नंबर, वो अकाउंट नंबर ध्यान से भरना है, ये इसमें आप एडिट नहीं कर पाओगे, ये ध्यान रखना, नया ही पेमेंट मेथड ऐड कर पाओगे, इसमें एडिट करने का आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा।
तो फ्रेंड्स ध्यान से पूरी डिटेल को भरना है और फिर सेव कर देना है। ये जो सेव बटन है इस पर क्लिक करके इसको सेव कर देना है। और फ्रेंड्स इसके बाद मैंने आपको बता ही दिया है, बारह घंटे का आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, फिर आपका रेड कलर का ये ऑप्शन आ जाएगा। और 12 घंटे जैसे 12 जुलाई को आपका 12 जुलाई की रात को ये दोनों ऑप्शन ऐड पेमेंट मेथड वाला एक्शन वाला बटन आपको दिखाई दे जाएगा। तो उस पर एक्शन वाले बटन पे और अप्लाई करने के बाद आपको ये दिखाई देगा, ये पेज दिखाई देगा। आप जैसे ही ऐड पेमेंट मेथड पे मैनेज पेमेंट मेथड मेरा अभी जो लिखा आ रहा है उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे। ये मैंने प्राइमरी सेलेक्ट किया है बाद में, तभी ये जाके ये ऑप्शन दिखाई देंगे। और जब ये आपका डिस्पैच होगा, जो पिन नंबर है, जो कल मैं वाले वीडियो में मैंने लाइव आपके लिए वेरीफाई किया था, तो प्राइमरी और एक और ऑप्शन होता है, मेरे ध्यान नहीं है, वो ऑप्शन क्लिक हुआ हुआ होता है हर एक का ही। तो उसमें से आपको दोनों में से प्राइमरी सेलेक्ट करना होगा। प्राइमरी सेलेक्ट करते ही आपका यहाँ नाम आ जाएगा और आपका wire transfer to bank account, आपके Bank Account के लास्ट थ्री डिजिट आ जाएंगे। और नया पेमेंट मेथड भी आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ ये पेज पर, इस पेज पर आपका दिखाई दे जाएगा नाम। और यदि आप प्राइमरी, प्राइमरी की बजाय यहाँ एक और ऑप्शन है वो सेलेक्ट रहा तो आपके पास पिन नहीं भेजा जाएगा। तो फ्रेंड्स इस बात का आप ध्यान रखें। और ये एक्शन, एक्शन का जो बटन है और उसके साथ नए वाला बटन जो कि पहले तो बाद में आता था, यानी चौवालीस दिन के बाद आता था वो ऑप्शन, और अब लेकिन ये ऑप्शन दिखा देता हूँ, ये वाला ऑप्शन ये चौवालीस दिन के बाद आता था रेड कलर वाला, लेकिन अब ये शुरू में ही दिखाई दे रहा है। ये आपका फ़ोटो आईडी प्रूफ है, यहाँ वेरीफाई पे क्लिक करोगे तो आपको फ़ोटो आईडी प्रूफ से वेरीफाई करवाना रहता है, तब आपको आपके जो एड्रेस है उस पर नहीं पहुंच पाता है पिन, तब का है ये ऑप्शन। तो इस ऑप्शन को आपको यूज नहीं करना है और ध्यान रखना है। और फ्रेंड्स आगे भी इसी तरह की मेरे चैनल से रिलेटेड या कोई भी जानकारी से के लिए आप मेरे चैनल से जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। और फ्रेंड्स और भी जानकारी देता हूँ। देखिए ये ऑप्शनल है, नीचे के दो ऑप्शन हैं, ये ऑप्शनल दिखाई दे रहा है, कोई भी इनको भरना नहीं है आपको। ये देखिए स्विफ्ट इंटरमीडिएटरी स्विफ्ट BIC, ये भी ऑप्शनल है। जैसे ही आपको इन पे क्लिक करोगे तो आपको पता लग जाएगा कि ये ऑप्शनल है। और फ्रेंड्स आप सभी फ्रेंड्स के रिक्वेस्ट पे ही मैंने ये वीडियो बनाया है। ये फ्रेंड्स हैं मेरे, सतीश कुशवाहा हैं, इनका मैसेज आया था पिछले वीडियो में, और धर्म यादव हैं, फिर हैं टारगेट टीचर्स अड़सठ हज़ार पाँच सौ ये चैनल है इनका, ये भी दोस्त हैं अपने, दिल्ली रहते हैं। और उसके बाद हैं स्टडी विद एम, इन्होंने भी मैसेज किया है। उसके बाद हैं कॉमेडी कबाब, ये इनका चैनल है। तो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके काफ़ी काम आएगा, तब आप पेमेंट मेथड अगले महीने ऐड करोगे तब। तो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फ्रेंड्स, आपको एक जानकारी देना भूल गया, कल हमने जो पिन वेरीफाई किया था, पिन जो मेरे पास बाई पोस्ट पहुंचा है स्पीड पोस्ट के द्वारा 22 जून को। तो फ्रेंड्स, वो पिन वेरीफाई करने के बाद भी ये दोनों ऑप्शन मेरे चैनल पर दिखाए जा रहे हैं, और मैंने दूसरे वीडियोज़ भी देखे हैं तो उनमें भी बताया जा रहा है कि ये दो दिन तक रहेंगे, उसके बाद ये अपने आप हट जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आपको भी ये दिक्कत आए तो चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अपने आप ये ऑप्शंस हट जाएंगे। और जैसे ही वेरीफाई करने के बाद आप एक्शन पे क्लिक करोगे तो आपको ये एक्शन बटन ये काम करेगा ही नहीं, लेकिन ये ऑप्शन वाला ये बटन ज़रूर काम करेगा, लेकिन आपको इसको यूज़ नहीं करना है। दो दिन के बाद अपने आप हट जाएगा और हर महीने की इक्कीस तारीख को बैंक आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे और उसको सात आठ दिन के बाद आप निकलवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, जुड़े रहिए मेरे चैनल से।